एंटीलिया केस और सचिन वाझे मामले के बाद मुंबई पुलिस के पूर्व कमिश्नर परमबीर की सीएम उद्धव ठाकरे को लिखी गई चिट्ठी पर महाराष्ट्र की सियासत में बवाल मचा हुआ है। anil deshmukh पर parambir singh के गंभीर आरोपों पर भाजपा लगातार हमलावर है। भाजपा के हमलों के बीच शिवसेना सांसद संजय राउत ने कहा है कि अगर ऐसे ही इस्तीफे लेने लगे तो फिर सरकार चलाना ही मुश्किल हो जाएगा। उन्होंने भाजपा की ओर इशारा करते हुए चेतावनी भरे लहजे में कहा, अगर कोई राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की कोशिश करेगा तो वो उसी आग में जल जाएगा।
देखिए, बीजेपी क्या कहती है और क्या कहेगी, इसलिए सरकार नहीं चलती। सरकार का अपना एक रूल रेगुलेशन है, सरकार के पास बहुमत है, इसलिए तो हम सरकार चलाते हैं, और बीजेपी के पास बहुमत नहीं है, इसलिए वो अपोजिशन में है।
न्यूज़ एजेंसी ए एन आई के मुताबिक anil deshmukh को लेकर जारी विवाद पर शिवसेना के राज्यसभा सांसद संजय राउत ने कहा, अगर एन सी पी प्रमुख शरद पवार ने फैसला किया है कि आरोपों की जांच होनी चाहिए तो फिर इसमें गलत क्या है? आरोप तो कोई भी किसी पर भी लगा सकता है। अगर लोग मंत्रियों का इस्तीफा ऐसे ही लेने लगे तो सरकार चलाना मुश्किल हो जाएगा। उन्होंने आगे कहा, गृह मंत्री anil deshmukh ने कहा है कि लेटर बम की तथ्यों की जांच होनी चाहिए, सीएम को इसकी जांच करनी चाहिए। एन सी पी प्रमुख ने कहा कि इसकी जांच होनी चाहिए। अगर सरकार इस जांच की चुनौती को स्वीकार करने के लिए तैयार है तो इस्तीफे का मुद्दा बार-बार क्यों उठाया जा रहा है? उन्होंने फिर कहा कि अगर कोई केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग करके महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लगाने का प्रयास कर रहा है तो मैं उन्हें चेतावनी दे रहा हूं कि आप स्वयं उस आग में जल जाएंगे।
सेंट्रल एजेंसी का इस प्रकार से मिसयूज करके महाराष्ट्र में अगर कोई राष्ट्रपति शासन लगाने की अगर कोशिश कर रहे हैं, अगर कर रहे हैं, तो मैं उनको एक चेतावनी दे रहा हूं, जो आग लगेगी उसमें आप झुलस जाएंगे।
इस मामले पर महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा नेता देवेंद्र फडणवीस लगातार गृह मंत्री anil deshmukh के इस्तीफे की मांग करते आ रहे हैं। फडणवीस ने रविवार दोपहर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था, सचिन वाझे को महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री और गृह मंत्री के आदेश पर सेवा में वापस लाया गया था। पवार साहब सच में भाग रहे हैं। उन्होंने कहा कि पूरे मामले की जांच तब तक नहीं हो सकती जब तक वे पद पर बने रहेंगे।
और इस सरकार को बचाने की जिम्मेदारी ये पवार साहब ने अपने कंधे पर ली है। इस सरकार को मैन्युफैक्चर ही पवार साहब ने किया है और इसलिए वो ये मानते हैं कि उनकी जिम्मेदारी है कि उनका जो प्रोडक्ट है उसको वो सेफगार्ड करे। और इसीलिए माननीय पवार साहब ने आज जो बातें अपनी प्रेस में कही, मुझे लगता है कि कुछ बातें महाभारत में नरोवा कुंजरोवा, अश्वत्थामा मरे लेकिन हाथी मरा या व्यक्ति मरा, इस प्रकार से उन्होंने आधी बात कही।
फडणवीस ने एन सी पी नेता शरद पवार पर भी हमला करते हुए कहा कि उन्होंने यह महाविकास अघाड़ी की सरकार बनवाई, इसलिए उसका बचाव कर रहे हैं। शरद पवार ने रविवार को ही एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुंबई पुलिस के पूर्व कमिश्नर parambir singh की चिट्ठी से पैदा विवाद को साजिश करार दिया था। पवार ने सिंह के आरोपों को झूठा बताते हुए कहा कि यह शिवसेना, एन सी पी, कांग्रेस की गठबंधन सरकार को अस्थिर करने की कोशिश है।
ये बात सही है कि वाझे इनको नियुक्त करने के लिए एपिलेट कमेटी ये parambir singh इनकी अध्यक्षता में ही थी। नियम के अनुसार उनकी अध्यक्षता में वो कमेटी होती है, उस कमेटी ने निर्णय लिया। लेकिन वो निर्णय लेने के बाद सबसे महत्वपूर्ण जगह वाझे को दी गई। सारे महत्वपूर्ण केसेस वाझे इनको दिए गए। क्या सरकार को यह पता नहीं था? क्या मुख्यमंत्री और गृहमंत्री सोए थे? क्या उनको इसकी जानकारी नहीं थी? ये बात सही है, श्री parambir singh इनकी कमेटी ने वाझे इनको रीइंस्टेट किया, लेकिन उसके बाद पवार साहब ने यह भी कह देना चाहिए कि मुख्यमंत्री और गृहमंत्री के इंस्ट्रक्शन पर किया।
बता दें कि मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को लिखे आठ पन्नों के लेटर में मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर parambir singh ने आरोप लगाया है कि देशमुख अपने सरकारी आवास पर पुलिस अधिकारियों को बुलाते थे और उन्हें बार, रेस्टोरेंट और अन्य स्थानों से उगाही करने का लक्ष्य देते थे। उन्होंने आरोप लगाया था, देशमुख ने हर महीने सौ करोड़ रुपए की वसूली करने का टारगेट दिया था। हालांकि देशमुख ने सिंह के आरोपों को निराधार बताकर खारिज कर दिया है और इसे I P S अधिकारी द्वारा खुद को जांच से बचाने का प्रयास करार दिया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर कोई सवाल और सुझाव है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। देश और दुनिया की ताज़ा तरीन खबरों की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल LokmatHindi को सब्सक्राइब करना न भूलें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो ज़रूर कर लीजिए।